रहाँ है हेलो फ्रेंड अस्सेलाम व्यक्न वेलकम बैक टुव्य यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स लोग कैसे उमीद करती हूं आप लोग ठीक होंगे और लहांदुलिल्ला मैं भी ठीक हूं तो फ्रेंड्स सबसे पहले मेरे चैनल को कर लिजे लाइक और न्यू है तो मेरे कर लिजे subscribe bell icon all पर click कर लिजे ताके मेरी आने वाली हर एक new video का notification आपको सबसे पहले मिले और आप से मेरी कोई भी video मिसना होने पाए आप मेरी video को सबसे पहले देख पाए और इस community section में video से related आप comment कर सकते हैं तो friends आज इद का दीन है और मैं इस इद पर दही बल्ले की recipe आप लोगों के साथ share कर रही हूं तो आज इद का दीन है तो इद के दिन मैं दही बल्ले बनाई हूं तो वो दही बल्ले मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूं तो ये बहुत ही tasty दही बल्ले बने हैं बिलकुल रूई की तरह soft देखिए मैं आपको cut करके दिखा रही हूं ये अंदर से भी कितने अच्छे खोखले जालीदार बने हैं और बहुत ही soft बने हैं और खाने में बहुत ही tasty बने हैं और इसका लुक देखिए कितना खुबसूरत लुक आया है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने 200 गराम उड़त का दाल लिया है और इसे रात भर भीगो कर छोड़ दिया था तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इसे 2-3 घंटा पहले भी भीगो सकते हैं यह जल्दी फूल जाता है तो उड़त का दाल को इस तरह से 2-3 पानी से धो लेंगे पहले तो देखिए मैंने दो तीन पानी से धो लिया है और अब इसे मिक्सी के जार में डाल कर पीस लेंगे तो देखिए मैंने सारा दाल मिक्सी के जार में डाल लिया है और अब इसमें मसाले एड़ करेंगे तो मसाले में मैंने वन टेबल स्पून जीरा और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च एड़ किया है तो और फिर इन मसालों के साथ पीस लेंगे डाल को तो देखिए मैंने पीस लिया है कितना स्मूद बैटर बनकर तयार हुआ है बिल्कुल मैंने बारिक पीसा है दही बल्ले के बैटर आप बिल्कुल बारिक पीस कर त्यार करें दरदरा यह मोटा बिल्कुल भी ना पीसे नहीं दो आपके दही बल्ले अच्छे नहीं बलेंगे चैनल तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूं आप लोग ठीक हो तो फ्रेंड्स आज मैं बना रही हूँ दही बल्ले तो मैं आप लोगों के साथ दही बल्ले की रेसी की पसंद आये तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजेगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन और पर क्लिक कर लिजेगा याने वाली हर एक नई वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप से मेरी कोई भी वीडियो मिसना होने पाएं तो चलिए दही बल्ले बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए जो मैंने बल्ले के लिए बैटर पीस कर रखा है वो एक साइट रख देते हैं और फ्लेम आउन करके कडाही चड़ाते हैं तो अभी कडाही में पानी है तो पानी को सूखने देते हैं फिर इसमें तेल डालेंगे तो देखे कडाही का पानी सूख गया है और अब इसमें मस्टर्ड ओयल डालेंगे आप जो भी ओयल खाते है उसी ओयल में भले फ्राइ कर सकते हैं तो ओयल डालने के बाद मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है और अब भले के बैटर को तयार करते हैं तो इसमें मैंने डाला है टेस्ट के कोडिंग नमक आप जैसा नमक खाते हैं कम ज्यादा आप अपने टेस्ट के कोडिंग डाल सकते हैं तो देखें मैंने भले में सिर्फ नमक डाला है और एक साइड मैंने फ्राइ पिन में पानी रखा है तो उस पानी में थोड़ा सा नमक एड़ कर देंगे तक्रीबन हाफ टेवल स्पून और इस तरह से छोटा स्पून से चलाते हुए नमक को पानी में घोल लेंगे और ये पानी मैंने गरम या ठंडा पानी नहीं लिया है बलके ये नॉर्मल पानी है और अब स्पून को हटा देंगे और देखिए मैं सीधे वाली उंगली में उंगूठी पहनी हूँ तो मैं कोई भी चीज पकोड़े ये सब बनाती हूँ तो मेरी उंगूठी गंदी हो जाती है तो मैं पकोड़े बनाने से पहले उसे दूसरे हाथों की उंगली में उंगू तो देखिए भले बनाने से पहले आप बैटर को बहुत अच्छी तरह से फेटिएगा ताकि ये खोकला हो जाए और सॉफ्ट हो जाए ऐसी ही अगर आप बना लेंगे तो आपके भले बहुत ही सख्त हो जाएंगे तो देखिए फेटने के बाद मैं बैटर को चेक कर रही हूं तो इस तरह से छोटा सा भले पानी में आप कोई कटोरी में पानी ले लीजिए और उसमें छोटा सा भले बना कर देखिए अगर आपका भले नीचे बैड़ जाता है तो समझे आपके बैटर अभी परफेक्ट फेटे हुए नहीं है और अगर वो पानी के उपर तैरने लग पानी के उपर तैरने लगे थे मतला मेरा परफेक्ट बैटर है फिटा हुआ और इस तरह मैंने तेल जो रखा था गरम होने वो अब गरम हो गया है तेल तो अब इसमें छोटे छोटे भले बनाते जाएंगे आप अपने मर्जी से बड़े बनाना चाहते हैं तो बड़े ही बहुत ज्यादा बड़े बना रही हूं और नहीं बहुत ही छोटे बना रही हूं बिल्कुल मीडियम साइज के बना रही हूं तो इस तरह से छोटे छोटे भले बनाते जाएंगे तो भले में मसाले भले के बैटर में ज्यादा मसाले नहीं डाले जाते हैं बस सिर्फ नमक डाल कर बनाये जाते हैं और जो भी उसके मसाले डाले जाते हैं वो प्लेटिंग के टाइम डाले जाते हैं तो देखिए मैंने एक बार के भल्ले बना लिये हैं और इसे एक साइट से फ्राई होने देंगे तभी इसे दूसी साइट पलटेंगे तो देखिए एक साइट से फ्राई हो गए हैं अब इसे चन्ना से दूसी साइट पलट लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा चलाते रहेंगे, हिलाते रहेंगे, ताकि ये भल्ले दोनों साइडों से फ्राई हो जाए, तो देखिए हमारे भल्ले अब दोनों साइडों से फ्राई हो गये हैं, और भल्लों को हमेशा लो या मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कीजेगा, हाई फ्ले रह जाएंगे और उपर से जल जाएंगे तो मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई किया है तो अब ये भले दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं तो अब इन्हें तेल से बाहर निकाल लेंगे तो इस तरह से तेल को जाड़कर अच्छी तरह से निकाल लेंगे और जो मैंने नमक वाला पानी बना कर रखा है उसी पानी में भलो को डाल देंगे और इसे ज्यादा देर डला हुआ नहीं रखेंगे जैसे और अब दूसरा टिप तयार करेंगे तो इसी तरह से छोटे छोटे भले तेल में छोड़ते जाएंगे और बाकी के भी भले इसी तरह से तयार करेंगे तो देखिए मैंने दूसरी बार के भी भले बना लिये हैं और इन्हें दोनों साइडों से फ्राई होने देंगे तो देखिए ये सारे भले मैंने बना कर तयार कर ली है और अब इसे पानी से बाहर निकाल लेंगे तो थोड़ा सा हलके हातों से प्रेस करते हुए इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे और बहुत ही ध्यान से करेंगे नहीं तो आपके भले तूट जाएंगे तो बहुत ही हलके हातों से इसका एक्स्ट्रा पानी निकालेंगे देखिए हमारे एक भी भले नहीं तूट रहे हैं मैं बहुत ही हलके हातों से इसका पानी निकाल रही हूँ नमक के पानी में रखने से ये फायदा होता है कि आपके भले सॉफ्ट बनेंगे और सिठा बिलकुल भी नहीं होगा जैसे नमक नहीं डालेंगे ना तो इसका नमक बहुत कम हो जाएगा पानी में डालने से इसलिए पानी में जरूर नमक डाला करें और चलिए अब इसका मसाला त्यार करते हैं तो मैंने तवा रख दिया है और इसके उपर एक बड़ा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे और पांच सूखी लाल मिर्च और इस तरह से तवा के उपर फैला देंगे और जब ये गरम हो जाए तो स्पून की हेल्प से इसे लगतार चलाते हुए ड्राइ रोस्ट करेंगे आप देखेंगे थोड़ी देर में ही इन मसालों में से एक सोंधी सोंधी सी खुश्बू आने लगेगी तो समझिये आपके मसाले रोस्ट हो गए हैं तो अब आप फ्लेम बंद कर दें तो देखें मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे किचन काउंटर पे निकाल कर बेलन से मोटा दरदरा पीस लिया है आप चाहें तो इसे बारीक मिक्सी के जार में डाल कर पीस सकते हैं या सिल्वटे पे और दही बल्ले के लिए मैंने एक केजी दही को घर में जमाया है और ये देखिए प्लेटिंग के लिए हमारा सारा समान यहां पे हाजिर है इमली की चटनी, ग्रीन चटनी, दही, दही बल्ले मसाला और ये है चाट मसाला, एक चमज, एक चमज रेट चिली पॉडर जो चलिए अब प्लेटिंग करते हैं दही भल्ले की तो दही भल्ले के लिए दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे भल्लो को तो फ्रेंड्स मैं ये दही भले ईद पर बना रही हूँ ईद स्पेसल है तो आप ईद के दिन जरूर बनाएं आप के हम गेस्ट आते हैं तो आप इस तरह से दही भले बना कर देंगे तो आपके गेस्ट बहुत ही खुस हो जाएंगे और बहुत ही शौक से खाएंगे और ईद मीठी इद होती है तो मीठा खा खा कर सब का दिल भर जाता है तो आप इस तरह से दही भले बना कर मिहमानों को दें तो तीखा चटपटा खा कर उन्हें मज़ा आ जाएगा तो देखिए मैंने सारे भले निकाल लिये हैं और इस तरह से मैंने एक बाउल में चीनी दही लिया है और उसी दही में एक छोटा स्पून चीनी एड़ कर देंगे और इस तरह से चला कर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब तक चीनी घुल ना जाए इसे मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से दही फिट ना जाए तो देखें मैंने दही से सारे भलो को कोट कर दिया है ढ़क दिया है और अब इस पर ग्रीन चटनी से गानिशिंग करेंगे तो ग्रीन चटनी से मैंने गानिशिंग कर लिया है और अब इस पर करेंगे इमली की चटनी से गानिशिंग तो फ्रेंड्स इमली की चटनी दही भले के लिए बहुत ही जरूरी है अगर आप इमली की चटनी दही भले में नहीं डालेंगे तो आपके दही भले खाने में इतने टेस्टी नहीं बनेंगे और मज़ा नहीं आएगा तो इमली की चटनी भी बहुत जरूरी है दही बल्ले के लिए तो मैंने इस पर दही और ग्रीन चटनी और इमली की चटनी से गानिशिंग कर लिया है और अब इस पर सुखे मसालों से स्प्रिंकल करेंगे तो ये मैंने जो बनाया था दही बल्ले मसाला इसे उपर से स्प्रिंकल कर देंगे और अब चाट मसाला चाट मसाला भी बहुत टेस्टी लगता है दही बल्ले के उपर और आप जितना तीखा खाते हैं उतना रेट चिली पौडर से गानिशिंग करेंगे